हेलो माई सूपर एनजेटिक, सूपर आउसम, नीट, अस्पाइरंट, स्केम छो वधा, आजे तमारी माटे हुँ नीट रिविजन स्ट्रेजी लाईने आवीश हुँ, बिलीव मी, मने तमारी 10 मिनिट आपो, आ स्ट्रेटेजी तमारा माटे कदाच गेम चेंजर साबीत थाई शाके छे, आ स्ट्रेटेजी माटे में कोई प्री प्रिप्रेशन नथी करी, जस्ट मारा जे स्टूडेंस अत्यारे इंडिया नी बेस्ट मैडिकल कॉलेजिस मा शे, त बन्ने ने मिक्स करीने, हुँ तमने आजे एक स्ट्रेटेजी आपो जही रही शूँ, जे कदाच तमारा रिजल्ट माँ फरक पड़ी शके छे, तो चलो, शरू करिये, तो रिविशन स्ट्रेटेजी ना घणा बदा वीडियोस तमें अल्रेडी जोया हशे, राइट, तो आ आ कया रिविशन नी स्ट्रेटेजी शे, एक रिविशन होई, कि तमें 11 स्ट्रेड माँ भणो शो, त्यारे तमें शरू आत थी चैप्टर्स जेम जेम भणता जाओ, तेम तेम रिवाइस करता जाओ, तो ए पहले थी रिविशन स्ट्रेटेजी होई, एक 12 स्ट्रेडेड स्लेबस खतम थाई चुक्यों हशे, तो ज्यारे नवेंबर एंड मां के नवेंबर मीड मां, डिसेमबर स्टार्टिंग मां, तमारो 12 स्ट्रेड नो बद्धोज स्लेबस पूरो थाई जाई, तेना अपशी तमारी पासे जे 5-6 महीना होई चे रिविशन माटे ना, जो में म एक्जाम होई तो तमारे 4-5 मंस गणवाना वच्चे एक महीनो बौड नी एक्जाम नो, तो एक गणवानो तो आज तमारा 4-5 मंस चे, तेनी अंदर तमें केवी रिते बेस्ट रिजल्ट मेडवा माटे रिविशन करी शको, ते आज आज आपने थोड़क डिसकस करी शू, तो बच्चा शरू करिए, साउती पहला में तमने की दू, क्या स्ट्रेटेजी क्यार माटे नी छे, तो आफ्टर कम्पलिशन ओफ 12 स्टांडर्ड सिलिबस, 12 स्टांडर्ड नो सिलिबस खतम थाई जाई तेना पच्छी नी आ स्ट्रेटेजी छे, हवे या स्ट्रेटेजी म पॉइंट छे, एक खुतबने वस्तु कहिश, जे तमारे फॉलो करवानी छे, तो हवे आज तमारा 4-5 मुंस छे, एक खुबच क्रिटीकल डूरेशन नो समय गाडों छे, खुबच क्रिटीकल डूरेशन छे, तो बच्चा आ 4-5 महिना खुबच इंपोर्टन छे, तो तेमा कई वस्तु ध्यान राखवानी, तो हवे आपड़ी पासे एक ट्राइंगल छे, एक ट्राइंगल मा तमें साउथी पेल्ला आवसो, students, पच्छी आवसे, parents, अने आवसे, teachers, तो बच्चा आ महिना मा ध्यान राखवानू छे, कि आपडा 3 वच्चे, एक ट्राइंगल रचाई एक हेल्दी ट्राइंगल रचाई, तमने जारे पन कोई difficult topic मा तमें अटको तो तमारा teacher नी help जोई से, तमने घणी वख़त हुँ थशे, कि मारा थी नहीं थाई, तो शू थासे मारा एक्जाम सारी नहीं थाई, घणी बदी वख़त तमें डरी जशो, कि मारा थी रिविजन नथी थाई रही हुँ, कि पुरिते मैनेज करू, तमने घणी बदीवार, एंग्जाइटी आउसे, स्ट्रेस फिल थासे, तो ए समय साउथी वधारे, साउथी सारा motivator जो कोई तमारी पासे छे, तो यह तमारा parents छे, कैम के parents तमने नानपन थी जेटलू समझे छे, तेटलू कोई जनेश समझी शके, तो आ त्राण जना नो एक ट्राइंगल रचावो, जो एक हेल्दी ट्राइंगल, जो आमारी कोई एकपन वस्तु चुकी गया, तमे टीचर्स सी दूर भागवा मंडिया, कि मने हमना पुच्छे केटलू रिविशन करियो, केटलू बाकी छे, सू कर तो एना चक्कर मां स्टूजेंट्स हू करे, टीचर्स जो वे एकले थी भागवा मंडिया, तो जो आ वस्तु करी, जो आ ट्राइंगल पूरो नहीं थायो, तो तमें आगण नहीं वदी शको, हावे आमा घणा बदा लोको क्वेस्चन करता होई छे, कि आ समय गाड़ा मां, फ्रेंड्स नो कोई रोल छे, तो फ्रेंड्स होवा खुबाज सारी वाद छे, आजे हुपन जे मुकाम पर छू, तेमा क्याक ने क्याक मारा सारा एवा फ्रेंड्स छे, तेमनो खुबाज मोटो फालो रहेलो छे, ने आगण पन रहेवा नो छे, तो सेम तमारा सारा मित्रो होवा एक खुब चारी वाद छे परन्तु जो तमारी पास सेवा मित्रों होई जे तमने एवु केता होई कि चल या राजय नती भणमू काले भणी लैशू का तू नेगेटिव बोलता होई कि अमे तेकली मैनत करी आटला माक्स तो आपने थी पॉसिबल अश नती आपने केव बज इंपोर्टन छे के फ्रेंड्स ने छोडवाना न थी पण जो तमने एवु लागे कि ते तमने नेगेटिविटी तरफ लई जई रहया छे तो पशी तमें थोड़ुक डिस्टन्स बनावी ने राखो जे थी ए वातों नी असर तमारा उपर ना थाई तमारे आ महीना म फूल फोकस्ट रहवानू छे तो जो हेल्दी फ्रेंड्स चे वा फ्रेंड्स चे जी हेल्दी कॉंपटिशन करे शे तमने यू कहे शे के चलो आजे आटलू वाच्ची आटलू रिवाइस करी लिए तमने यू लागे शे के तमारो समय नथी बगड़ी रहयो तो पशी तमे फ्रेंड्स नी साथे प्रिप्रेशन करी शको छो तेमा कोईच खराबी नथी कैम के एपन तमने मोटिवेटरज कर से जो सेम फिल्ड मां सेम टार्गेट लाइने चाली रहया छे तो तो आजे वस्तु छे ने फ्रेंड्स वाडी स्ट्रेटेजी तमारी पोता नी राख जो क कोई तमने गम्मे कहे पन तमारा मन ने पूछ जो कई वस्तु तमारी माटे साची शे मेक यॉर ओन स्ट्रेटेजी चलो आध है गई आपनी वाद के आपने ज्यारे पन काई केऊ था कि मोटिवेशन जो ये त्यारे आपने शू करी शो तो आएक ट्राइंगल प्लस अने वस्तु मेंटेन करीने राखवानी चे हवे आपने आवे रिवीजन प्लानिंग उपर राइट रिवीजन माटे आप्री रेक्वीजिट हतू जे मैं तमने कहिऊ तमारा टीचर तमने बे स्ट्रेजी आपसे ने फॉलो करू हवे रिवीजन ज्यारे स्टार्ट करिए त तो क्या थी स्टार्ट करवानूं तो रिवीजन माटे साउत्ती पेलला स्टार्ट करवानूं स्टार्ट विट 11 स्टांडड हावे 11 स्टांडड माँ बच्चा आपने ज्यारे चैप्टर्स भणवानी शरुआत करी हती तो आगल ना चैप्टर माँ आपने खूबच करवा करता तम्हीं लास्ट लास्ट मां जारे सिलेबस फास्ट जाई हूँ एक एजुकेटर शू में भणावे लूँ छेटले मना खबर छे कि छिल्ला टॉपिक्स होई छिल्ला बेतरन चैप्टर होई थोड़ा फास्ट थता होई सिलेबस खतम करवाना चकर्मा तो एवा जे टॉपिक छे जे फास्ट थाया छे आन्ये तमने उलागे छे कि तमने हजू प्रॉपरली लर्न ना थी तो सौथी पेला एक टॉपिक लो जे तमारा बाकी छे जे तमारा छुटी गया छे ड़न हावे रिविजन क्याथी करवू राइट वां रिविजन बच्चा आपड़े क्याा थी करई शके जिये je तो एक तो आपड़े आपड़ी ओणी नोटस बनावी छे बे वर्ष मेनत करी ने तो एग नोटस ने बिवाइज करवानी क्लास नोटस न माथी。 जल्दी जल्दी याद आउसे, तो मैं टीचर्स ने पन याद करशो कि अरे आ टोपीक आवी रित्त यह भणाव्यों तो आनू आउ लोजिक हा तो हजू पन माने याद छे confidence आउसे, तो तमारे क्या थी revise करवानू छे, class notes माथी plus नीट माटे बेस्ट बुक काई घणा बदा student पूछता होई छे, तो बच्चा नीट माटे बेस्ट बुक काई छे, NCRT, तो NCRT नू line by line revision, that is must, done, एक एक लाइन, NCRT नी एक एक वर्ड जे important words छे, घणा बदा एवा key points असे, जे आपड़े ध्याना पनू होई, प्रारम क्या थी थाई छे, बद्धाज छे, अम्मुक छे, घणा बदा एवा words छे, जे आपड़े ध्यान थी समझी ने याद राखवाना छे, त तमे proper class notes plus NCRT करशो, तो आउसे, नेक्स्ट वस्तु छे, विजक्स chemistry नू पन थोड़ू आऊशो, तमने जेम जेम आपड़े करता जे, तमने केती जाऊशो, तो साउथी पहला तो revision क्या थी करशो, तो class notes मा थी करशो, और NCRT line by line revise करशो, आप ए वस्तु में छे, चैप्टर कया लेशो, तो जे चैप्टर तमारू थोड़ू काच्चू रही गए उचे चैप्टर पहला लो, जे थी करीने finish थाई जाए, तमारी पास स्टार्टिंग मा, डिसेंबर मा थोड़ो टाइम हशे, त्यारे board preparation माटे तमारा उपर pressure नहीं होई, डन, एना पच्छी हवे शू क आ स्टेटेजी ध्यान मा राखवानी शे, जे टॉपिक तमें पहला नथी करियो, जे टॉपिक तमें पहला क्यारे नथी करियो, पड़ा क्यों टॉपिक आउट ओफ एंसी आटी वाड़ो, तैने avoid करो, डन, एनसी आटी बार नो दॉपिक छे, तो अत्यारे कोई नवो टॉपिक तमारे भणवानी जारूर नथी, तो एनसी आटी बार नो कोई पंड नवो टॉपिक हवे बच्छा आपडे नती करवानो, एनसी आ तिना जे टॉपिक छे, फक्त ने फक्त तैने ज, revise करो, हावे revision रिविशन शरू कर्यूं। इफ एक्टिव रिविशन मांटे श्रू कर्वू पड़से बच्चा तो मैक्सीमम क्वेश्चिन सॉल्वीं। राइट। हवे आमा शू थाई घणा बदा स्टूडेंट सेवा होई जे एक बे इजी बुक्स जे होई एमां सेलला सेलला MCQ होई एलाहिने पैसी जाई त्यमनें MCQ टिक करेलां टिक करेलां MCQ ने फरी फरी ने जोया करे तो बिटा रिविशन प्लानिंग मां नहीं आवे तमें जे MCQ पहला नथी करिया, थोड़ा difficult level ना छे, थोड़ा analytical level ना छे, एवा MCQ करवानी शरुआत करो, जेती तमने खबर पड़े, के तमें जे concept रिवाइस करियो, ए प्रोपली रिवाइस थयो छे के नहीं, राइट, तो आवस्तों important छे के नवा नवा question नी practice करो, तमने जे equation पुछाता होई छे, सारा level ना पुछाता होई छे, तो तमारे तना माटे एक सारी practice करवानी जरूर पड़ से, दन छे, हवे revision क्यारे करवू, केटलू करवू, आड़े धड करवू, ए equation छे आपणा मगज मा, तो बिट्टा revision माटे, एक time table बनावानू छे, आज बिट्टा आपड़े time table बनावा जाई रहा छे, ए time table, अपटू नीट exam, नू बनावानू छे, दन, तो हवे करेशो के माटलू मोट्टू time table के विरत बने, तो तम्में जारे time table बनावा, सवारे उठवा थी रातरे सुवा सुदीनू, तो तमारे एक वस्तु ध्यान मा राखवानी छे आ टाइम टेबल, बॉर्ड एक्जाम्स ना एक महीना सिवाई, जेटला पन मन्स छे, एमा हूँ, as it is follow करेश, टापिक, क्यारे कईू chapter करवू, एमा तम्में ना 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 टाइम टेबल बनावी शको छो, बट एक फिक्स्ट रूटीन, आ टाइम टेबल जे छे, एह वात करू छो, एक फिक्स्ट रूटीन नी, डान तो एक फिक्स्ट रूटीन छे, जेने follow करवानू छे, तो तम्हें एक दीवस पांच वागे उठ्या, वीजा दिवसे उंग आवी, राते बेतरन वागया, सुधी उंग नती आवी, तो तम्हें वीजा दिवसे सवारे दस वागे डान, हवे, आनी अंदर में तमने कीदू, एक रूटीन बना वानू छे, हवे शौट डूरेशन प्लानिंग करो, तो सपोस्ट तम्हें एक वीक नी प्लानिंग करो, राइट, हवे आ एक वीक मां सेवन डेज छे, तो आ सेवन डेज मां थी, फाईव डेज, टोपिक्स ना आटे आपो, आने रिवीजन में तमने कीदू, ने बिटा, रिवीजन मां क्वेशन सॉल्विंग पढ़ा, उसे चैप्टल लण करीने, हवे भणता भणता एवो थयू क्या अमुक टॉपिक आविया, कैमी ओस्मोडिक थियरी आवी, आने तमने एवो थसे कि अरे आ थियरी तो मैंने बिलकुल जयाद न थी, आनो कंसेप्ट टूटल भुलाई गयो छे, तो ते तमारे नवा कंसेप्ट मां करू पड़ छे, तो आजे टू डेस चेने बे दिवस जे छे, ए बफ़र छे, तो आजे बफ़र डेस चे, ए बफ़र डेस मां तमें ए एक्स्ट्रा वस्तु जे तमें टूटल भुली गया छो, कंसेप्ट भुली गया छो तेने राखो, तेने लर्न करवा माटे तमें वीडियो जो ही शको छो, अथवा तो तमें तमारा टीचर्स नी हेल्प लाई शको छो, तो दिसस मस्ट तो आवी रिते एके कठवाडिया नू प्लानिंग करो, प मैं जे पन डिसाइड करियो होई, तो एने पूरू करवा माटे तमें प्लानिंग बनाओ एक एक विक ना, अने एक विक मा एने एनलाईज करो, क्या प्रॉपर्ली तमारा थी थयू छे के, नथी थयू, दिसस वेरी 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 इंपोर्टन, डन, तो आ वस्तु आपड़े करवानी शे, तो में तमने जे कीदू, ए वस्तु ओ, बेस्ट रिविजन प्लानिंग माटे शे, फुजिक्स, केमिस्ट्री नी अंदर क्वेश्चन प्राक्टीस वधारे करवानी शे, जेतलू क्वेश्चन प्राक्टीस करसो, एरर अनालिसिस करसो, घणा बदा मोक एक डाइडी अत्वाद नोट्बूक में इन्टेन करो, जमाने तमें जे क्वेश्चन माँ जे चैप्टर माँ फसाव छो, ए वस्तु लखो, जे थी करी ने, रिविशन नोट्स तमारी रैडी थाए, तो रिविशन करता करता, तमारी पास से, तमारी रिवीशन नोट्स र बरूर पढ़ शेज फिसक्स कैमिस्ट्री मां तमने की दूतें मैक्सीमम क्वेश्चन प्रैक्टीस अने एरर अनालिसिस बायलोजी मां बोटनी जोलोजी मां ncrt-based question आवे चे परन्तु एमां पण analysis based question analytical question आवता होई चे तो समझी ने ncrt नी बदी लाइन learn करवानी चे बच्चा रट्टा नथी मारवानी learn करवानी चे डन तो आम मेंड पॉइंट से जे आपने ध्यान राखवाना चे फरीधी सम्मराइज करी देए पहले तो ट्राइंगल टीचर स्टूडन्ट ने पैरिंट नो एक हेल्धी ट्राइंगल प्लस फ्रेंट्स पन फ्रेंट्स मांटे पोतानी स्ट्रटेजी खुवी जो ये तैना पछिम तमारे रीवीजन माटे एक रूटीन बनावानु छे औरूटीन स्टिक थावानु छे सवार्थी रात नो जे रूटीन इमां बदलावा नहीं थावा देवाना न मन औन औन दिल भटक्वा नथी देवानू, डन, चलो, एना पच्छी शू करवानू छे, तो एना पच्छी में दमने कीदू के NCRT class notes माथी learn करो, NCRT माथी revise करो, अने maximum question practice करो, NCRT बार नो कोई पन नवो topic हवे, आपने learn करवा बेशवानो नथी, राइट, एना पच्छी error analysis करो, खुबच question solve करो, error analysis करो, पांच महिना ना time table ने divide करो, वन मंथ नी strategy बनाओ, एम पन 7 days नी strategy, अठवाड यानी अंदर 5 दिवस revision, 2 दिवस buffer, जहेमा तमने जे chapters, जे topics बिल्कुल ना थी आवड़ता, तैने learn कर सो, बढ़काया NCRT ना, बीजी एक most important वस्तु छे doubt solving, जारे पन तमे कोई topic करो शो, तमें कोई question solve करो शो, तो तमने doubt आवे, तो तमें ए doubts ने solve करो, तमारा teacher ने जाईने पूछो, previous year questions important जे, previous year question ना solution तमने YouTube पर मढ़ी जाशे, तैमा थी तमें लई शको शो, परन्तु according to me, तमें तमारा teachers ने पूछो, तो ये तमने आखो topic explain करी देशे, जे question मां तमें भराया हता, YouTube अखो topic explain नहीं करे, तो आवस्तु important छे, तो तमें जारेपन कोई topic करो, त्यारे बद्धी वस्तु ओने ध्यान मा राखवानी छे, अने तमारी पोता नी, yes मैं तमने कि दू ने, कि तमारी पोता नी neat माटे नी strategy बनाओ, right? So, I wish you all the best for your revision, तमारी game changing planning हशे, तो आने properly करो, जया जया help जो ये तिया parents आने teachers तमारी साथे छे, आवस्तु तमारे ध्यान मा राखवानी छे, right? Thank you.